नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, गुड न्यूज़ है, अच्छी खबर है कि जिसके लिए हम काफ़ी लंबे समय से प्रयास कर रहे थे, जो दो चीज़ें थी, एक तो बैंक बैलेंस मेंटेन करने के लिए हमारा जो एफर्ट्स था, दूसरा कंज्यूमर लोन के लिए। दोस्तों, दोनों पॉइंट पर हमने काम शुरू कर दिया। अभी पायलट बैच के तहत हम जो लोन वाली फैसिलिटी है वो ट्वेंटी लोगों को प्रोवाइड करेंगे और जो बैंक बैलेंस है वो भी ट्वेंटी लोगों को प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों, जो लोग भी ट्रिपल बी में अप्लाई करते हैं या सिंगापुर में अप्लाई करें या फिर पोलैंड में अप्लाई करें, दोनों देशों में अप्लाई करने के लिए उनको ज़्यादा बजट की आवश्यकता होती है। जैसे कि यूरोप में बजट ज़्यादा लगता ही लगता है, सिंगापुर में भी लगता है। तो यहाँ पर लोगों का जो बजट था, बजट की वजह से कई लोग, इंटरेस्टेड लोग अप्लाई नहीं कर पाते हैं। लेकिन अभी हमने इसके ऊपर वर्कआउट किया और जो कंज्यूमर लोन की फैसिलिटी है ना, उसके ऊपर एक पायलट बैच के ऊपर तैयारी की है। पायलट बैच के लिए तैयारी कैसे की है कि अभी जो कुछ लोग हैं जिनको हम ये चीज़ प्रोवाइड करेंगे, उसके ऊपर आगे प्रोसेस को कैसे हम एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ले जाएंगे, वो धीरे धीरे करके एक प्रॉपर फॉर्मेट में आएगा। सो, अभी हमने 20 लोगों को कंज्यूमर लोन के लिए एक मिस प्रोजेक्ट बनाया हुआ है और उस प्रोजेक्ट के तहत गुजरात के लोग जो वडोदरा आसपास के होंगे, उन लोगों को हमने 20 लोगों को कंज्यूमर लोन के लिए प्रोजेक्ट बनाया, उसमें हम उनको कंज्यूमर लोन देंगे अगर वो क्राइटेरिया में आते हैं तो। दोस्तों, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो कंज्यूमर लोन की फैसिलिटी होगी या बैंक बैलेंस मेंटेन करने की फैसिलिटी होगी, ये दोनों ही चीज़ हमारे जो कस्टमर्स हैं, जो जिन्होंने ट्रिपल बी में अप्लाई किया उनके लिए रहेगा। ये उन लोगों के लिए नहीं होगा जिन्होंने कहीं और अप्लाई किया लेकिन सिर्फ फैसिलिटी लेने, लेने के लिए वो ट्रिपल बी के पास आएंगे, ऐसा नहीं होगा। जिन्होंने ट्रिपल बी में अप्लाई किया उन लोगों को इस सुविधा का लाभ मिलेगा। जो कंज्यूमर लोन है जिसमें से उनको प्रोसेस फीस का जो भी सर्टेन परसेंट अमाउंट उनको लोन के माध्यम से मिलेगा और वो इक्वल ईएमआई के रूप में डिवाइड हो जाएगा। जैसे उनका अगर वर्क परमिट दो साल का है तो टू ईयर के वर्क परमिट में इक्वल ईएमआई के रूप में डिवाइड हो जाएगा। सो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जिसके ऊपर काफ़ी लंबे समय से हम लोग प्रयास कर रहे थे, क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जो गरीब हैं लेकिन बाहर जाना चाहते हैं, इंटरेस्ट है, टैलेंट है और पोटेंशियल पूरी है और एक प्रकार से प्रोफाइल में एलिजिबल हैं, लेकिन बजट की वजह से वो बाहर जाने के लिए सक्षम नहीं थे, क्योंकि बजट नहीं हो पा रहा था इसलिए वो सोच नहीं पा रहे थे कि सिंगापुर जाएं या पोलैंड जाएं या कहाँ मिस दुबई जाएं। तो बजट की वजह से जो कंप्रोमाइज़ करते थे, अब उन लोगों के लिए एक अच्छा अवसर है, सुनहरा अवसर है कि अगर वो ट्रिपल बी में अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली ट्रिपल बी उनको सपोर्ट करेगी अगर वो क्राइटेरिया में आते हैं तो। क्राइटेरिया वेरी सिंपल है। जैसे जो लोग भी यूरोप के लिए जाने वाले हैं, उसमें से उनको जो लोन फैसिलिटी होगी वो लोन फैसिलिटी लगभग ये मान लीजिए जो भी क्राइटेरिया होता है बैंकिंग पैटर्न पे ही होगा काम इसका, सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट ऐसा उनको लोन अमाउंट मिलेगा। अब ये जो लोन अमाउंट मिलेगा उसकी इक्वल ई एम आईज होंगी, जो बैंकिंग के हिसाब से उसमें सर्टेन इंटरेस्ट एप्लीकेबल होगा, और जो ई एम आईज़ हैं वो इक्वल अमाउंट के रूप में उनको हर महीने के रूप में पे करना होगा। जो भी पैटर्न होगा, जैसे भी बैंक उनको, हालांकि ये गवर्नमेंट बैंक नहीं है, एन बी एफ सी के रूप में रहेगा, तो जो प्रोसीजर रहेगा, प्रोसीजर बिल्कुल जैसा बैंकिंग गाइडलाइंस होते हैं उसी के हिसाब से रहेगा, और जो टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे उसके हिसाब से होगा। मीन्स ऑब्वियसली जो भी इसमें पैसे इन्वेस्ट करेंगे, ऑब्वियसली उनकी जो पहली प्रायोरिटी होगी कि आर ओ आई कैसे हो, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे हो। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, सिंसियर हैं और रीपे करने के लिए रेडी हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है रीपे करने का, क्योंकि जनरली क्या होता है कि जो कंज्यूमर लोन है उसमें जो रिकवरी पार्ट है बहुत टफ हो जाता है कई बार, इसलिए जो लोग क्राइटेरिया में आएंगे उसके हिसाब से उनको लोन मिलेगा। और लोन कितना मिलेगा, seventy percent, seventy five percent, eighty percent, ninety percent या कभी-कभी हंड्रेड परसेंट, डिपेंड करता है बैंकिंग सिस्टम के ऊपर। जो हमारी पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन है वो इस पर डिसाइड करेगी कि आपको कैसे लोन देना है और किस हिसाब से रिकवरी करना है, जो ई एम आईज़ होगी वो कैसे होगी, इंटरेस्ट कैसे एप्लीकेबल होगा, कितनी ई एम आईज़ बन सकती हैं, ये चीज़ रहेगी। और उसके अलावा जैसे अगर किसी ने, कोई बंदा अभी दो साल के लिए गया, उसने लोन लेके गया और लोन चुकता कर दिया, फिर उसको अगर दूसरी कंट्री में जाना है तो उसको एक्सटेंशन भी मिलेगा। जो उसको पहले सपोज़ कीजिए पहले किसी को सौ रुपये का लोन दिया और अगर उसने प्रॉपर तरीके से, जेन्युइन तरीके से, ईमानदारी से पूरा लोन चुकता कर दिया, अगली बार उसको <coughs> सौ की जगह वन फिफ्टी या टू हंड्रेड भी मिल सकता है। सो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें क्रेडिट रिपोर्ट भी बनेगी, जो भी कस्टमर्स होंगे ना उनकी एक क्रेडिट रिपोर्ट बनेगी, जिसके हिसाब से वो लोग अगर प्रॉपर तरीके से चलेंगे, जो as per the agreement without any default E M I इस टाइम पे जाएंगे, तो उनको फिर बाद में हम हंड्रेड का वन फिफ्टी करेंगे, वन फिफ्टी का टू हंड्रेड करेंगे, थ्री हंड्रेड करेंगे, फाइव हंड्रेड करेंगे। जैसी क्रेडिबिलिटी उनकी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे लोन की अमाउंट बढ़ती जाएगी। सो ये हुआ कंज्यूमर लोन के लिए, जिसमें से जो भी गुजरात में नियर बाई वडोदरा हैं उनको हम ये फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे। अब दूसरी बात आती है बैंक बैलेंस मेंटेन करने के लिए। दोस्तों बैंक बैलेंस मेंटेन करने के लिए कई लोग ऐसे होते हैं जो पोलैंड के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, बजट होता है लेकिन बैंक बैलेंस मेंटेन करना टफ होता है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के माध्यम से अनाउंस किया था कि हमारे पास अभी जो वैकेंसीज हैं इसमें कॉस्ट कम रहेगा, और कॉस्ट कम होने की वजह और पेमेंट प्रोसीजर भी बहुत सिंपल कर दिया। पहले कई स्टेप्स थे, अभी फ़िलहाल तीन स्टेप्स हैं, और उन तीन स्टेप्स में जो इजी मोड से हमने पेमेंट पेमेंट प्रोसीजर बनाया हुआ है वो काफ़ी सिंपल है और कस्टमर सपोर्टिंग है। सो दोस्तों जैसे उन्होंने स्मॉल अमाउंट के लिए अरेंजमेंट किया, बाकी बैंक बैलेंस के ऊपर मेंटेन करेंगे, तो ये मान लीजिए कि बैंक बैलेंस मेंटेन करने के लिए उनको आसानी होगी। और जैसे वीज़ा स्टैंपिंग होने के बाद में वो जैसे किसी से लेते हैं पैसा, वो ले सकते हैं। सपोज़ कि ये कोई बंदा आंध्र प्रदेश का है, उसके पास बजट नहीं है और अगर वीज़ा आता है तो उसके दोस्त या आसपास के लोग उसको पेमेंट दे सकते हैं, बट अगर वीज़ा नहीं आता है उससे पहले नहीं दे सकते हैं, तो वो उस इंसान को बैंक बैलेंस मेंटेन करने में काफ़ी परेशानी होगी। तो यहाँ पर हमारा प्रयास है कि जैसे भी कोई कैंडिडेट इंटरेस्टेड है, एलिजिबल है और कंपनी द्वारा सेलेक्टेड हो सकता है, वैसे कैंडिडेट को हम इसमें लोन देने के लिए प्रोसेस कर रहे हैं। प्रावधान है हमारा। इस लोन मीन्स लोन रहेगा लेकिन बैंक बैलेंस मेंटेन करने के लिए उसको चार महीने, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने जितनी भी आवश्यकता होती है उसके हिसाब से वो मेंटेन होगा। और वो ऑब्वियसली अकाउंट का एक्सेस जो भी हमारी पार्टनर कंपनी है उनके पास रहेगा और इसमें से ऑब्वियसली एक प्रॉपर गाइडलाइंस के हिसाब से उनको फॉलो करने को होगा, एक एग्रीमेंट भी बनेगा। और बैंक बैलेंस मेंटेन करने के बाद जैसे उनके पासपोर्ट पर स्टैंपिंग लगता है उनका बैंक बैलेंस वाला पार्ट कंप्लीट हो जाता है। और जैसे पासपोर्ट पर स्टिकर लगता है तो कोई भी इंसान अपने सराउंडिंग में जब वर्कआउट करेंगे, बात करेंगे तो डेफिनेटली उनको पैसे का अरेंजमेंट मिल सकता है। जैसे कई बार ऐसे होते हैं कि आपका वीज़ा नहीं लगा, आप जाओगे कि नहीं जाओगे, पता नहीं कब जाओगे, कैसे जाओगे। लेकिन अगर किसी के पास में ये सब चीज़ें हो जाएं और उसका बैंक बैलेंस भी मेंटेन हमारी तरफ से हो जाता है और उसका पासपोर्ट पर स्टिकर लगता है, तो जो भी सोर्सेज से वो पैसे लेने वाले हों उनसे बात करके पैसा ले सकते हैं। इसमें कई लोगों को आसानी होगी। बहुत से लोग हैं जो इस वजह से इसमें प्रोसेस नहीं कर रहे थे क्योंकि वो बैंक बैलेंस मेंटेन नहीं कर पाएंगे, लेकिन अभी हम उसमें उनको हेल्प कर पाएंगे। लेकिन ऑब्वियसली इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी, उसमें सर्टेन इंटरेस्ट भी होगा और इसमें से जैसे जो एक्सेस होगा बैंक का, चाहे वो चेक हो, एटीएम हो, डेबिट कार्ड हो, पिन हो, वो सारी चीज़ें जो हमारी पार्टनर कंपनी है उनके पास में सबमिट रहेगा। जब तक उनका बैंक स्टेटमेंट क्लियर नहीं हो जाता है और वो पैसा विड्रॉ नहीं हो जाता, तब तक के लिए ये सारी चीज़ों का एक्सेस कंपनी के पास में रहेगा। सो दोस्तों, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, जिनको अप्लाई करना, सब कभी-कभी ऐसा होता है कि पोलैंड में समय पाँच छः महीने लगता है, कभी भी सात आठ महीने भी लग जाता है। डिपेंड करता है कि वीएफएस में सबमिशन कब होने वाला है। वीएफएस में जो अपॉइंटमेंट्स होता है वो अवेलेबिलिटी के हिसाब से होता है। अगर उसमें ऑप्शन अवेलेबल होगा, अपॉइंटमेंट की डेट अवेलेबल होगी, तभी अपॉइंटमेंट लिया जाएगा। तो वीएफएस में जो डेट्स मिलना एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर डेट्स अवेलेबल है तो डेफिनेटली जो टाइम है वो कम रहेगा, इस चार पाँच महीने के अंदर, छः महीने के अंदर हो जाएगा। लेकिन अगर डेट्स नहीं मिलती तो लेट भी होता। तो वो पीरियड में बैंक बैलेंस मेंटेन करना भी उतना ही लंबा मेंटेन करना पड़ता है। तीन से चार महीने की जगह पर पाँच से छः महीने या सात महीने भी मेंटेन करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो हमारी पार्टनर कंपनी है वो टर्म्स एंड कंडीशंस के हिसाब से सारी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से गाइड करेगी। और इसमें से ऑब्वियसली ये जो इन्फॉर्मेशन है ये फ़ोन पर नहीं मिलेगी, किसी भी कैंडिडेट को फ़ोन पर इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी कि लोन कैसे मिलेगा, और इसमें बैंक बैलेंस कैसे मेंटेन करना होगा। ये हमारे कलीग्स से इसके बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं लेंगे, उनसे सिर्फ वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे। जो लोन की फैसिलिटी है या बैंक बैलेंस मेंटेन करने की फैसिलिटी है उसके बारे में कैंडिडेट को ऑफिस में ही विजिट करना होगा। उस पर फ़ोन पर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। वीडियो में जितनी इन्फॉर्मेशन है इतनी ही इन्फॉर्मेशन उनको मिली है अभी। और जो एक्चुअल में इंटरेस्टेड हैं वो ऑफिस में विजिट करें, यहाँ पर प्रोसेस को समझें और उसके बाद अप्लाई करें। और जैसे कि आप किसी भी बैंक में जाते हैं लोन लेने के लिए, आ, किसी भी टाइप की फैसिलिटी लेने के लिए, तो जैसे बैंक में जाना पड़ता है उसके बाद ही आप सारी चीज़ों को करते हैं। डॉक्यूमेंटेशन सपोर्ट जितनी भी चीज़ें हैं सब चीज़ों को कैरी करके जाएंगे तभी आपको बता पाएंगे कि हम आपको लोन कितना मिल सकता है। ऑब्वियसली इसमें सिविल स्कोर की भी आवश्यकता है। सिविल स्कोर अच्छा होगा तभी आपको अच्छा अमाउंट मिलेगा, सिविल स्कोर अच्छा नहीं होगा तो अमाउंट अच्छा नहीं मिलेगा। और सिक्योरिटी पर्पज़ क्या रहेगा, वो सारी चीज़ों के ऊपर आप ऑफिस विजिट करेंगे तभी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसमें वीडियो जो नंबर्स दिए हैं इस पर नंबर्स भी नहीं देंगे हम लोग। जो भी आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है वो डायरेक्टली ऑफिस में विजिट करें, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आप चाहे वो कंज्यूमर लोन के बारे में बात करें या फिर बैंक बैलेंस को मेंटेन करने के लिए बात करें। और जिन लोगों ने एग्रीमेंट्स किए हैं लेकिन अभी कुछ लोगों का प्लान अभी पेंडिंग है कि अभी बैंक बैलेंस मेंटेन कैसे करना है, उन लोगों से लाइक ये रिक्वेस्ट है कि वो अब चाहें अगर उनको बैंक बैलेंस में सपोर्ट चाहिए तो हमारी टीम को मीन्स हम डायरेक्टली ऑफिस आके इन्फॉर्म कर सकते हैं, या फिर टीम को इतना इन्फॉर्म कर दें कि वो लोन फैसिलिटी के लिए इंटरेस्टेड हैं और आना चाहते हैं ऑफिस, एक बार डेट की अपॉइंटमेंट्स ले लें। जो मेरी मैं ऑफिस में अवेलेबल हूँ उस हिसाब से वो आएंगे तो उनको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ऑफिस में आने पर उनको पूरी जानकारी मिल जाएगी, लेकिन फ़ोन पर उनको इसके बारे में जानकारी नहीं मिलेगी कि लोन की प्रोसीजर कैसे होती है। दोस्तों ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। शुरू में पायलट बैच के अंतर्गत हम 2020 लोगों को प्रोसेस करने वाले हैं, 20 लोगों को कंज्यूमर लोन के लिए, 20 लोगों को हम बैंक बैलेंस मेंटेन करने के लिए। और जैसे ये इसके ऊपर हमें रिजल्ट मिलेगा, ऑब्वियसली हर ऑर्गेनाइजेशन इसके ऊपर वर्कआउट करके जैसे रिटर्न मिलेगा, प्रॉपर रिस्पॉन्स मिलेगा, उसके बाद फिर हम इसमें क्वांटिटी बढ़ाएंगे और इसको वर्ल्ड वाइड करेंगे, इस नेशनल लेवल पे ले जाएंगे। जैसे कि मैंने सेमिनार के माध्यम से आपको अपडेट किया, सेमिनार में आपको अपडेट किया कि हमारे जो दोनों प्रोडक्ट हैं इसमें बैंक बैलेंस वाला पार्ट भी हमने उसमें मेंशन किया था, और ये चीज़ हम इनिशियल स्टेज 2020 लोगों के हिसाब से करने वाले हैं। सो दोस्तों जो लोग रियली इंटरेस्टेड हैं, सिंसियर हैं, रीपे करने के लिए रेडी हैं, वो लोग डेफिनेटली हमारे ऑफिस में विजिट करें और अप्लाई करें। और ऑब्वियसली इसमें रिजल्ट तो आने ही वाला है, क्योंकि अभी सब चीज़ें नॉर्मल हो गई हैं, पोलैंड के प्रोसेस भी काफ़ी नॉर्मल हो चुकी है, अब धीरे धीरे करके स्पीड अप होगी। जो काम अटके हुए थे वो सभी काम धीरे धीरे करके होने लगे हैं, सॉफ्ट कॉपी भी निकलने लगी है, हार्ड कॉपी भी निकलने लगी है, अपॉइंटमेंट्स भी होने लगे हैं। तो ये सब चीज़ें एक एक करके स्टेप बाय स्टेप हो रही हैं। सो जो लोग भी इस वजह से रुके हुए थे कि उनको बैंक बैलेंस मेंटेन करने में परेशानी है, इंडिया के किसी भी कोने से हैं, वो लोग आके एग्रीमेंट कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं और वो फैसिलिटी के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आपके जो सिविल स्कोर को देखते हुए हम लोग आपको बता देंगे, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में देखते हुए हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे कि हम आप, आपको उसमें कितने परसेंट सपोर्ट कर सकते हैं। और जो लोन के लिए अप्लाई करने वाले हैं वो लोग वडोदरा के आसपास में जो भी नियर बाई डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन लोगों को लोग इसमें अप्लाई करेंगे और उसमें जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होगी उसकी इन्फॉर्मेशन उनको जब वो ऑफिस आएंगे तब उनको दी जाएगी। टर्म्स एंड कंडीशन सिंपल होती है, जैसे बैंक से अगर हम लोन लेते हैं तो रिकवरी के लिए कितने मोड ऑफ लाइक रिसोर्सेज होते हैं जहाँ से वो uh, जो भी ईएमआई है, जो भी पेमेंट है, रिकवरी हो सके उसके हिसाब से। तो रीपेमेंट होने के लिए जो भी पॉसिबल साधन होते हैं, जो भी पॉसिबल माध्यम होते हैं, वो सारे चीज़ों में एलिजिबल होंगे तो डेफिनेटली उनको लोन ज़रूर मिल जाएगा। जो भी नियर बाई लोकेशंस के होंगे, पहले हम नियर बाई लोकेशंस के ऊपर काम कर रहे हैं, फिर धीरे धीरे करके एरिया बढ़ाएंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आए तो, तो अपने दोस्तों में फॉरवर्ड कर सकते हैं, जिससे रिलेवेंट लोगों को भी इसका लाभ मिल सकता है, वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।